यीशु सहाय, praise the Lord. Corona virus जब दुनिया में आया, हाहाकार मच गया। लोग उससे बचने का उपाय ढूंढने लगे और बड़े बड़े जितने भी देश थे उससे बचाव करने का उपाय, टीका, वैक्सीन सब निकालने लगे और कुछ हद तक सफल रहे, जिनके कारण से वह बीमारी का डर अब नहीं रहा। तो इसी प्रकार का एक भयानक बीमारी है जिसे पाप कहा जाता है और पाप के बारे में ऐसा है, अब तक कोई वैक्सीन, मेडिसिन कुछ भी नहीं निकल पाया है और इससे बचने का कोई दूसरा उपाय नहीं था। इस कारण से परमेश्वर ने, जो जगत का सृष्टि करता है, मनुष्य रूप धारण करके इस दुनिया में आना पड़ा, जो यीशु मसीह के रूप में हम देखने पाते हैं, जो कि उस पाप से बचाने के लिए अपना प्राण को क्रूस के ऊपर में बलि कर दिया। ये परमेश्वर का पूर्व योजना था, प्री प्लान था और उसके कारण से वो आता है मनुष्य रूप धारण करके क्रूस में अपना प्राण देकर उद्धार का काम को, जो पाप से छुटकारा है, उसको पूरा करता है और जी उठने के, मरने के बाद जी उठने के बाद तीसरे दिन स्वर्ग को, तीसरे दिन जी उठता है और चालीस दिन बाद स्वर्ग को चले जाते हैं। ये यीशु मसीह के बारे में जो घटना है बाइबल में लिखा हुआ है, जिसे वचन के रूप में हम जानते हैं, और यीशु मसीह के बारे में जो भी लिखा हुआ है वही सुसमाचार है, गुड न्यूज़ है, क्योंकि मानव जाति का बचाव के लिए ये शुभ संदेश है, बैड न्यूज़ नहीं है, गुड न्यूज़ है, इसलिए सबके लिए है। परंतु इस गुड न्यूज़ को या सुसमाचार को या परमेश्वर का वचन को कई बार समझना कठिन हो जाता है। हम संसारिक बुद्धि, ज्ञान, संसारिक दृष्टिकोण से हम देखने का प्रयत्न करेंगे, समझना कठिन होता है। ऐसा एक व्यक्ति को हम देखने पाते हैं जो प्रेरितों के काम उसका आठ अध्याय छब्बीस से लेकर अड़तीस पद में, प्रेरित क्रिया आठ छब्बीस से अड़तीस में एक व्यक्ति है जिस व्यक्ति का नाम नहीं दिया हुआ है, परंतु वह व्यक्ति कूश देश का था। कूश देश वर्तमान के हिसाब से इथियोपिया कहा जाता है, उस देश का नाम इथियोपिया, जो अफ्रीकन कंट्रीज में से है, अफ्रीकी देश में से है। ये मिस्र और सूडान के दक्षिण भाग में वो है। और वह व्यक्ति यहूदी जाति में से नहीं था। यहूदियों का धार्मिक स्थल जो यरूशलेम था, वहाँ पर यहूदी लोग हर साल तीन पर्व में आना बहुत जरूरी होता था। फसह पर्व, पेंतिकोस्ट का पर्व और तंबुओं का पर्व कहिए। ये तीन पर्व बहुत ही महत्वपूर्ण होता। ये लोग यरूशलेम आते थे, वहाँ आराधना करते थे, फिर अपने गांव घर को चले जाते थे। यह व्यक्ति अपने अफ्रीकी देश इथियोपिया से यरूशलेम आता है परमेश्वर की आराधना करने, जो भी कि वो यहूदी नहीं था, जो भी कि वो मसीही नहीं था, जो भी कि वो विश्वास के द्वारा बपतिस्मा लिया हुआ नहीं था, परंतु उसमें जोश देखी वो आता है।
और बाइबल के पूर्ण नियम भाग से यशायाह तिरपन अध्याय को पढ़ रहा था। वो आराधना के लिए आता है, लौटने के क्रम में जब पढ़ते हुए जाता है अपने गांव घर को, वहाँ पर समझ नहीं पाता है यशायाह तिरपन अध्याय में किसके बारे में लिखा हुआ है। तब एक व्यक्ति को आदेश दिया जाता है, जाकर उसको आप समझाइए कि वह किसके बारे में लिखा हुआ है। वह व्यक्ति था फिलिपुस, फिलिपुस को कहा जाता है। और वो जाता है, उसके रात में बैठता है, उसको उसके बारे में समझाता है। जैसे ही जानता है यह यशायाह तिरपन यीशु मसीह के बारे में लिखा हुआ है, वो सारे लोगों के अपराधों के कारण दंड सहेगा और क्रूस काट में अपना प्राण देगा। तब उन्होंने कहा, मैं विश्वास करता हूँ, मुझे बपतिस्मा चाहिए। बपतिस्मा ले लेता है और अपने देश को चला जाता है। यहाँ पर हम देखने पाते हैं ये प्रेरितों का काम ही जो लिखने वाला व्यक्ति है लूक का है। हम जानते हैं लगभग लगभग बासठ तिरसठ ईस्वी में ये लिखा है। और हम जानते हैं प्रेरितों का पूरा जो पुस्तक है लगभग लगभग तैंतीस साल, थर्टी थ्री इयर्स का प्रेरितों का सेवकाई के जीवन से जुड़ा हुआ बातें लिखी हुई हम पाते हैं। और उन बातों में से एक बात ये फिलिप्पुस से जुड़ा हुआ घटना, जो कि यह व्यक्ति जिसको खोजा के नाम से कहा गया है। मैंने आज का वचन को इसलिए शीर्षक रख दिया है वचन की सामर्थ, या तो वचन की सामर्थ ना कह के बाइबल वचन की सामर्थ हम कह सकते हैं, क्योंकि बाइबल वचन सुनने और सुनने के बाद में और जानने के बाद में वह व्यक्ति जो इथियोपिया से आया हुआ तो उसका जीवन में परिवर्तन आ जाता है, ट्रांसफॉर्मेशन आ जाता है। इसलिए हम इस प्रकार के शीर्षक रखें, वचन की समर्थ या बाइबल वचन की समर्थ। इसके तहत में पहला पॉइंट जिस पर हम चर्चा करेंगे वो तो है फिलिप्पुस के द्वारा वचन को समझाना। देखिए, वचन को समझाना पहला पॉइंट में जब हम चर्चा कर रहे हैं, वचन को साधारण रूप से हम इसलिए नहीं समझ पाते हैं, ये परमेश्वर के आत्मा के प्रेरणा से लिखा गया है, ये मनुष्य के बुद्धि ज्ञान के द्वारा लिखा हुआ नहीं है। इस कारण से समझना कठिन हो जाता है, क्योंकि बाइबल हमें सब सब बताती है। दूसरा तीमुथियुस तीन अध्याय सोलह पद, हर एक पवित्र शास्त्र परमेश्वर की प्रेरणा से, परमेश्वर आत्मा की प्रेरणा से लिखा गया है कहता है। और परमेश्वर के आत्मा से प्रेरणा से लिखा गया तो परमेश्वर का आत्मा चाहिए उसको समझने के लिए। साधारण मनुष्य अपने ज्ञान बुद्धि से समझना कठिन हो जाता है। और इस कारण से काफ़ी लोगों को आप देखिएगा बाइबल पढ़ते हैं समझ में आता। मैं शुरू शुरू में एक बार जो पढ़ रहा था बाइबल को समझ में ही नहीं आया, जो भी कि नया नियम भाग को पूरा ख़त्म कर लिया, सही रूप से समझ में नहीं आया। धीरे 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 बाइबल के समझ मुझ में घुसने लगा। ये पवित्र आत्मा है जो हमें समझने की शक्ति देता है।
यह व्यक्ति भी खोजा, असल में हम कह सकते हैं यह व्यक्ति खोजा जो कहा गया है उस देश का जो वर्तमान का इथियोपिया का वहाँ रहने वाला था, खोजा उसका नाम नहीं था। असल में इसका दो अर्थ निकालता है। पहला, खोजा जो है ये सरकारी अधिकार का अधिकारी का एक पद है, इसलिए खोजा के नाम से कहा गया। दूसरा एक अर्थ निकलता है खोजा का, वो तो है आ, मैं कहना नहीं चाहता परंतु एक वर्ड लेना पड़ेगा, हिजड़ा जो लोग होते हैं इस प्रकार के समुदाय या नपुंसक जो लोग होते हैं, ऐसे लोगों को बोध करता है। आ, जो भी हो, उसका पद हो चाहे नपुंसक श्रेणी का व्यक्ति हो, जो भी हो, परंतु यह यहूदी नहीं था, फिर भी उन्होंने परमेश्वर के आराधना के लिए यरूशलेम आता है। पहली विशेष बात, यहूदी ना होकर भी उसमें जोश दिखा परमेश्वर की आराधना। दूसरी विशेष बात हम जानते हैं कि उस देश का वह मंत्री था और खजांची था, हम कह सकते हैं फाइनेंस मिनिस्टर था। और इतना बड़ा पद होते हुए भी देखिए वह ईश्वर की आराधना करने समय निकलता है। लोगों के पास सरकारी काम के कारण समय निकालना ईश्वर के लिए मुश्किल है, परंतु ये समय निकलता है। तीसरी विशेष बात हम यहाँ देखने पाते हैं, वो बड़े पौधा के होते हुए भी फिलिप्पुस ने जब उनको कहा क्या आप समझ रहे हैं, समझाने के समझने में मैं मदद करूँगा, उसे निमंत्रण का अपने साथ रात में बैठा लेता है। वो भेदभाव की भावना यहाँ नहीं दिख रहा है। चौथी विशेष बात हम क्या देख रहे हैं, आदमी जाना आना तो कर रहा है, लेकिन जाने आने के क्रम में बाइबल पढ़ते जा रहा है। आजकल लोग तो मोबाइल निकाल के उसमें खेलने लगते, देखने लगते, लेकिन उस समय ज़माने में मोबाइल तो नहीं था। लेकिन एक बात है कि उन्होंने दूसरे बातों के अलावा बाइबल पढ़ने में अपना समय बिता रहा है। क्या ही हम देखने पाते हैं इसमें खूबी जो है। आ, कई बार ऐसा दिखने लगता है वर्तमान में भी, जो परंपरा रूप से मसीह हैं, ईसाई हैं बचपन से, उनमें मसीह के प्रति कई बार जोश कम दिखाई देता है उनके अपेक्षा जो लोग बाद में मसीह को ग्रहण करने के बाद में मसीह के पीछे चलते हैं। कई बार ऐसा दिखाई देता है, हमेशा ऐसा नहीं, परंतु कई बार ऐसा दिखाई देता है। इस व्यक्ति में ऐसे ही देखने पाते हैं। दूसरों में इस प्रकार की भावना था या नहीं, आने जाने के क्रम में बाइबल पढ़ते जाओ, परंतु इस व्यक्ति को हम देखने पाते हैं इसमें खूबी तो है, परंतु समझ नहीं पा रहा था, क्योंकि मैंने कहा परमेश्वर के वचन को समझने की परमेश्वर के आत्मा की आवश्यकता है। साधु सुंदर सिंह के बारे में आप जानते हैं। साधु सुंदर सिंह एक बार क्या हुआ, जब प्रभु को नहीं जानता था, लोग जब चर्च में आ रहे थे उनका बाइबल को छीन लिया, उसको फाड़ डाला, माचिस लगाकर जला भी दिया अपने साथियों के साथ में।
वही व्यक्ति जो बाइबल का आराधना करने वाले या तो ईश्वर का आराधना करने वाले चर्च के समूह में खिड़की तरफ से गोबर सब फेंक दिया था, वह व्यक्ति एक समय आया जब मिशन स्कूल में पढ़ाई किया। मिशन स्कूल में पढ़ते पढ़ते वहाँ पर वचन का शिक्षा सुनने का मौका मिला। हालांकि आजकल बहुत कम ईसाई या मिशन स्कूल में इस प्रकार की बातें होती है, परंतु उस समय जो उन्हें था जहाँ पढ़ रहा था, सुनने का मौका मिला। वचन सुनने के बाद में उनका जीवन में विश्वास पैदा हो, क्योंकि बाइबल का रोमी दस उसका सत्रह, विश्वास परमेश्वर का वचन सुनने से होता है। वो जैसे सुना उसमें विश्वास जग गया। विश्वास इतना बढ़ गया कि परिवार के लोगों को जब बताया, परिवार के लोगों ने उसे बेदखल कर दिया अपने संपत्ति से। लगभग तीस करोड़ के संपत्ति उस उनका था, लेकिन उन चीज़ों को नकार दिया, ना ही उतना कर दिया, उनके खाने में जहर भी मिला दिया, घर से निकाल दिया। देखिए, जिस व्यक्ति परमेश्वर का आत्मा उसका अगुवाई नहीं किया था, परमेश्वर के बातों में नहीं जानता था, वचन के बारे में समझ बुझ नहीं था, परंतु जिस समय समझ बुझ आ गया, विश्वास में दृढ़ हो गया, परंतु उस समय उसको धक्का निकल दिया। कई लोग आज भी है परमेश्वर की बातों को सुनते हैं, समझ नहीं पाते हैं, पढ़ते हैं, समझ नहीं पाते हैं। बाइबल पहला कुरिन्थ दो अध्याय चौदह पद में कहता है, शारीरिक मनुष्य परमेश्वर की बातों को ग्रहण नहीं कर सकता है, उनके दृष्टि में मूर्खता की बातें हैं कहता है। इसलिए उनको समझने के लिए हम क्या करें, परमेश्वर का वचन को सुने, पढ़ें, क्योंकि विश्वास सुनने और पढ़ने के द्वारा ही उत्पन्न होता है। मैं एक व्यक्ति के साथ में अपने जीवन बचपन में रहा। उस व्यक्ति का नाम है एंजल बूढ़, और एंजल बूढ़ अभी सरकारी विभाग में काम कर रहा है। बीमारी काफ़ी दिन तक रहा, इस कारण से वह क्या करता, रात में बुरी सपन आने के कारण वो क्या करता, हमेशा बाइबल अपने साथ में रखता था। बाइबल रखने के कारण से वो पढ़ने जानता नहीं था, लेकिन रखता था। इसके द्वारा उनको लगता था बुरी शक्ति उनको हावी नहीं होगा, बुरे स्वप्न नहीं आएंगे, वो सुरक्षित रहेंगे। कुछ दिन ऐसा ही बीतते गया, काफ़ी दिन बीता। एक दिन बाइबल को उलाटा, अचानक से पढ़ना स्पष्ट रूप से पढ़ने लगा। तब उनको वो खुद ही चकित हो गया, ये कैसा होने लगा। परमेश्वर का आत्मा ने उनको अगुवाई किया बाइबल पढ़ने में, जो भी कि वो नहीं जानता था, नहीं पढ़ पाता था। परमेश्वर का आत्मा अगुवाई करता है आपको मुझे। इसलिए परमेश्वर की खोज जैसे खोजा, जिस ये आज का वचन में देखने पाते हैं, परमेश्वर को ढूंढने में लग रहा था, वचन पढ़ने के द्वारा से, उसके आराधना करने के द्वारा हम भी निरंतर लगे रहें। हमें प्रेरणा देता है इस व्यक्ति। इसलिए बाइबल यशायाह पचपन अध्याय उसका छः पद में, जब तक यह मिल सकता है उसको क्या करना है, खोजना है, पुकारना है कहता है। इसलिए हम आज मौका है परमेश्वर के वचन को सुने, पढ़ें, उसको खोजें। दूसरा विशेष बात जो आज का वचन में कहता है, वचन सुनने के द्वारा हृदय में परिवर्तन आता है। वचन सुनने से हृदय में परिवर्तन आता है। किसका? खोजा का जीवन में। हम नाम नहीं जानते, परंतु खोजा उसका जो पदवी है, जो उनके नाम से पुकारा गया है, उसी के हिसाब से हम कह रहे हैं। देखिए, वह जब तक परमेश्वर को वचन को नहीं समझ पाया था, विश्वास में उतना दृढ़ नहीं था, बपतिस्मा लिया हुआ नहीं था, परंतु जैसे ही समझ गया, फिलिपुस ने उनको समझा। फिलिपुस कौन था? फिलिपुस के बारे में एक बात है कि फिलिपुस जो सात कंगाल सेवक, जो प्रेरितों का काम छठवां अध्याय में हम पाते हैं, छठवां का पाँच में हम पाएंगे, सात सेवकों का चुना जाता है ताकि लोगों को उपासना के बाद में खिलाने पिलाने का काम में, सेवा में अपना सहयोग दे सके। लेकिन इस काम के लिए जो स्तिफनुस भी चुना गया था, ये फिलिपुस भी और पांच भी चुने गए थे, अपना काम कर रहे थे। इसके साथ ही देखिए, फिलिपुस कहाँ समरिया चला जाता हूँ सुसमाचार प्रचार। समरिया में जब सुसमाचार प्रचार का, परमेश्वर का आत्मा उनको अगुवाई करता, आपको जाना है। अज्जा एक मार्ग है, एक जगह है जिसके मार्ग से होते हुए उनको अपने इथियोपिया, किसको, खोजा को जाना था। इसको कहता आप जाइए और फलाना जगह पर उस व्यक्ति को परमेश्वर का वचन सुनाइए। वह समरिया से यरूशलेम आता है, यरूशलेम से होके वह उस जगह जाता है जहाँ से यह व्यक्ति गुजर रहा था और इसको सुसमाचार प्रचार करता है। सुसमाचार सुनने के बाद में यह व्यक्ति में विश्वास आ जाता है और वो कहता है, एक जगह जहाँ पर नदी रहता है, उनको कहता है मुझे बपतिस्मा लेने से क्या रोक है। कहता है यदि तू सच्चे मन से विश्वास करता है इसी घड़ी बपतिस्मा दे सकता। उन्होंने कहा सच्चे मन से विश्वास कर, और बपतिस्मा उनको दे देता है। यहाँ पर हम देखने पाते हैं वचन जो है अदृश्य रूप से काम करता है। जब हम पढ़ते सुनते हमारे अंदर में काम करता है। देखिए, कोई टॉनिक भी हम लेते हैं, या तो कहिए टॉनिक के अलावा आपको मैं कहूँगा हम्म, कोई ऐसे फूड जो हमारे फूड सप्लीमेंट या तो खाना पीना जो हमारे शरीर के बहुत हेल्दी लाभदायक है, वो खाने के बाद अंदर कैसे काम करता है हमें नहीं पता। हम खा तो लेते हैं, ले लेते हैं, अंदर ग्रहण कर लेते हैं, अंदर कैसे काम करता है वो अपने ही जानते। वैसे ही वचन को एक बार अपने हृदय में ग्रहण कर लेते हैं, अंदर ही अंदर काम करने लगता है। और कैसे काम करता है आपको मुझे नहीं पता है, परंतु ये अद्भुत रीति से काम करता है। मैं बीते दिन में एक व्यक्ति का गवाही को पढ़ सुन पढ़ रहा था। वो छत्तीसगढ़ बैकुंठपुर का रहने वाला एक ड्राइवर आदमी जिसका नाम था विजेंद्र देवगन। आपने जिस मालिक का गाड़ी चलाता था वह मसीही मालिक था, आ, लेकिन यह व्यक्ति पूजा धजा करने वाला, वो अपना मालिक और उनके जो विश्वास था गिरजा आराधना, इससे वह बहुत पसंद नहीं करता था।
लेकिन एक दिन क्या हुआ, उनके गाड़ी में ही जिसमें वो चलाता था बाइबल था, उन्होंने उसको चुरा लिया, ताकि उनको लगता है मालिक लोग इसी को पढ़ते रहते हैं बाइबल को, इसी को मैं चुरा लूँ ताकि उनके पढ़ने में और उपासना ईश्वर का आराधना करने में डिस्टरबेंस आ जाए। लेकिन उसको लेने के बाद उनको लगा कि इसको पढ़ लेना चाहिए, इसमें है क्या चीज़। पढ़ने के बाद में उनका जीवन ही बदल गया, उनका विश्वास बढ़ गया। और जिस यीशु पर नफरत करता था इस यीशु को उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार करते हैं, आज प्रभु का गवाही देने में लगा हुआ है। हाँ, इसी प्रकार की बातों को जैसे हमने ए, ए, सुना, आ, साधु सुंदर सिंह, वो अपने जीवन काल में जब एक बार यात्रा कर रहे थे, कुछ गुंडों ने उसे घेर लिया और उसे लूटपाट की इरादा से उनके पास में एक बाइबल था। उन्होंने कहा इसको मैं दे सकता हूँ बाइबल के बारे में, जो पैसों से ज़्यादा मूल्यवान है, इसमें है क्या चीज़। उन्होंने पूछा। बाइबल वचन के बारे में उनको बताना शुरू किया, यीशु मसीह के बारे में। जैसे बताते बताते कुछ घंटा बीत गया, उनका जीवन ही परिवर्तन हो गया। वो बोलने लगे आज के बाद हमें ये गलत काम छोड़ना चाह रहे हैं। देखिए, वचन ना सुनने तक उनका जीवन अलग था, सुनने के बाद में जीवन में परिवर्तन आ गया। ये समर्थी वचन है। बाइबल कहता है इब्रानी चार उसका परमेश्वर का वचन जीवित प्रबल हर एक देहधारी तलवार से भी अधिक चोखा है कहता है। ये जीवित है और जीवित व्यक्ति जीवित प्राणी क्या कहता है बोल सकता है, नाच डेक कर सकता है। वैसे ही परमेश्वर का वचन जीवित है, काम करता है अब भी आपके मेरे हृदय में जब हम ग्रहण करते हैं, अपनाते हैं। आ, मैं कई बार एक व्यक्ति का उदाहरण देता रहा, सोलापुर का रहने वाला एक व्यक्ति आनंद आचार्य, ये बड़ा ही डॉन व्यक्ति था। उसके कई चमचे लोग हुआ करते, हथियार पकड़कर किसी को परेशान करना, किसी को मर, मरने पीटने का काम करना, ये उनका काम में से था। उन्होंने सुपारी लिया था चालीस पास्टर लोगों को हत्या करने का। लेकिन इसी बीच में उसका बेटी का बीमार बहुत बढ़ गया। डॉक्टरों ने कहीं पर भी उनका इलाज से कुछ सफलता में नहीं मिला। किसी ने कहा आप चर्च में जाकर प्रार्थना करो। चर्च में एक दिन गया, लेकिन उन इस उद्देश्य नहीं कि उनको सुनना है वचन, अपने साथ में पिस्तौल भी ला के दे दिया। कोई उलट पुलट यदि उपदेश करेगा बोलेगा वहीं मैं ठोक दूंगा। लेकिन बाइबल के वचन में से जब प्रचार किया जा रहा था उनके हृदय को टच किया और उस वचन के माध्यम से घर आने के बाद में जैसे वहाँ प्रार्थना किया जाता उन्होंने अपने बेटी के लिए प्रार्थना किया, धीरे धीरे वह ठीक हो गई। जो डॉक्टर के द्वारा नहीं हो पा रहा था, जो दूसरों के द्वारा परमेश्वर अद्भुत से चंगा किया। उसके बाद उनका जीवन में बदलाहट आता है। देखिए, इसलिए मैंने कहा परमेश्वर का वचन में सामर्थ्य है। जब परमेश्वर का वचन सुनते पढ़ते हैं हमारे जीवन में बदलाहट आने लगता है। इसलिए परमेश्वर का वचन को आपको मुझे तुच्छ नहीं करना, इनकार नहीं करना, परंतु उसे ग्रहण करना है और वह परमेश्वर के आत्मा के द्वारा समझने का प्रयत्न करें। कई बातें समझना कठिन होता है, परमेश्वर आत्मा आत्मा के द्वारा हमें समझने का प्रयत्न करेगा ताकि हमारा विश्वास दृढ़ हो, मजबूत हो, हम उसी में बने रहें। जैसे खोजा ने विश्वास होकर बपतिस्मा लिया और अपने देश को चला गया, वैसे हम विश्वास में दृढ़ होकर अपने जीवन को व्यतीत। परमेश्वर इस वचन का अधिक आशीष दे, आमीन। हम प्रार्थना करें। सेनाओं के जीत पिता धन्यवाद देते हैं, आज के वचन का हमसे बातें किया, होने दे जो वचन हमारे लिए शिक्षा की बात है तो उसे ग्रहण करना अपनाने में हमारी सहायता रह कर हर एक सुनने वाले छोटे बड़े सब उनको अपने स्वर्ग के आशीष से भर दे। जितने बीमार है तेरे हाथ में रखते हैं उनको यीशु के समर्थ लोग से हर एक रोग दुख तकलीफ को उनके शरीर में से निकाल भर करके दूर करते यीशु के नाम से पूर्ण चंगाई प्रदान कर। जिनके विश्वास कमजोर उनके विश्वास को दृढ़ और मजबूत कर। प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। यदि अब तक आपने मेरे चैनल का सब्सक्राइब नहीं किया, इसी घड़ी रेड बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बेल आइकन निकले उसे प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। धन्यवाद।